हेलो दोस्तों क्या आप AutoCAD floor plan को Photoshop में render करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है आप इस वीडियो को पूरा देखें और आप समझ पाएंगे कैसे आप इस चीज़ को करेंगे और आगे हम क्या क्या प्रोसीड कर सकते हैं तो उसके लिए क्या है कि आप सबसे पहले आपको समझना होगा Architecture Photoshop एक्चुल में होता क्या है बहुत सारे स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सबसे पहले आप बताएं कि Architecture Photoshop क्या होता है तो Photoshop के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले जो Photoshop होता है Photoshop और Photographers वगरा यूज करते हैं Photos वगरा के लिए किस तरीके से फोटो को वो क्लिक करते हैं और उसको Photoshop में ले जाके कैसे वो उस चीज में Effect डालते हैं यह सब चीजे आपको पता है कि Photoshop जो होता फोटो एडिटिंग और Photographer के लिए सबसे जाता यूज में लाया जाता है Photoshop एक ऐसा software है जो सब जंगाया पर यूज किया जाता है सबसे पहले बात करेंगे Photoshop फोटोग्राफर यह फोटोग्राफर यूज करते हैं फोटो को क्लिक करके बाद में Photoshop में ले जाके उसको हलका सा एडिट करना next आता है आपका Photoshop फोटो एडिटिंग हम फोटो में अलगलग टाइप के effect डालते हैं कुछ इस टाइप का effect हम डालते हैं कुछ यह वाले effect हम डालते हैं फोटो को actual में हम edit करते हैं तो यह काम भी हम Photoshop में करते हैं पिर हाता है Photoshop for graphic designer, जो आपके graphic designer होते हैं जो आपके pamplets बगरा बनाते हैं बैनर्स बनाते हैं वो सब आपका Photoshop भी use करते हैं उन सब चीजों के लिए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इन सब चीजों में Photoshop का use किया जाता है Photoshop यूज होता है logo design के लिए, जब आप किसी company का logo बनाते हैं, तो वहाँ पे भी Photoshop का यूज किया जाता है, तो इस type के आप logo यहाँ पे देख पा रहे हैं, यह सब ही logos हम Photoshop में बना सकते हैं, बेसी के लिए illustrator और correlator होता है logo design के लिए specially, उसके बाद है Photoshop for web designing, जो आपके website के banners बनाये जाते हैं, वो भी Photoshop में create करते हैं, Photoshop वहाँ पे भी use होता है, फिर बात करता है Photoshop for fashion designing, यह आपका fashion designing में Photoshop use होता है, आपके clothes design करना, वो सब Photoshop में design किया जाते हैं, और फिर उसको real में बनाया जाते है, फिर आता है Photoshop और interior designing, जो आपका interior designing होता है, वो भी हम Photoshop पे करते हैं, sketches ready करते हैं, Photoshop के जो आर्किटेक्स होता है, interior designer होते हैं, और sketches ready करके उसको फिर Photoshop में एक look दी जाती है, इस तरीके की चीज़े वहाँ पे बनाई जाती है, in Photoshop, आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक sketch ready करके उसको Photoshop में इस तरीके से create किया जाता है, उसके बाद, अब हम अपने मतलब की बात करते हैं, जो architects और interior designer है, mainly जो architect और interior designer है, वो use करते है Photoshop को as a post production, एक render आप निकालते हैं, किसी भी 3D software से, और फिर इसको post production की help से greenery, sky effect, क्यों भी human being यहाँ पे place करना है, उन सब चीज़ो को हम use करते हैं, यह render की image है, और after post production हम इस तरीके से चीज़ों को create करते हैं, render निकालने के बाद, कैसे उसमें lighting effect लेके आना है, sky दिखाना है, sparrows दिखानी है, birds दिखानी है, human being दिखाने है, एक real में उस चीज़ को effect को लेके आना है, वहाँ पे भी हम use करते हैं, but जो अब हम बात करने वाले हैं, वो है mainly Photoshop 2D render, उसमें क्या होता है, कि आप जब AutoCAD के plan को यहाँ पे बनाते हैं, उसको PDF में convert करते हैं, फिर उसको कैसे आप render करते हैं, render मतलब कैसे आप यहाँ पे texturing करते हैं, shadow कैसे लेके आते हैं, coloring कैसे करते हैं, PNG images कैसे लेके आते हैं, वो सब चीज मैं launch कर रहा हूँ, आप मेरी app पे जाके, आपको link description में मिल जाएगा, मेरी app पे जाए और वहाँ पे Photoshop को यहाँ से आप को open करके आप course को purchase कर सकते हैं, जहां पे 18th August 2021 से live classes start होंगी, उसमें आपको सिखाये जाएगा कि firstly, कैसे आप AutoCAD के plan को PDF में convert कर सकते हैं, PDF में convert करने के ब आप यहां से इस तरीके का PDF convert करने के बाद कैसे आप इस plan को उस coloring कर सकते हैं, shadow कैसे डाल सकते हैं, PNG images किया होती हैं, उसको place कैसे कर सकते हैं, और अगर PNG images आपके पास नहीं हैं तो कैसे आप PNG images बना सकते हैं, Lamp में glow कैसे आप provide कर सकते हैं, इस तरीके के आप कैसे effect लेके सकते हैं, जो आप यहां पर स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, तो यह effect आप यहां पर AutoCAD की फाइल को कैसे इस तरीके से convert किया जाता है, वो सारी चीजे आपको सिखाई जाएंगी, ग्रीनरी कैसे बनानी है, घास वगरा कैसे यहां पर लगानी है, टेक्शरिंग वगरा और आपकी components कैसे place करने हैं, वो सारी की सारी चीजे इस आपको course में सिखाई जाएंगी, live classes होगी from 18 August से, Monday to Thursday class होगी, timing रहेगा 9 PM to 10 PM, यह timing एक ऐसी timing है, जहां पर जो working students होते हैं, वो अपनो जोब से आ चुके होते हैं और इस time पर वो अच्छे से class ले सकते हैं, certificate दिया जाएगा और 10 से 15 session रहेंगे जो इसमें cover किया जाएगे, after this आप यहां पर यह सब चीज़े बना पाऊगे, यह basically आपको two weeks challenge है, two weeks challenge के बाद आप यह completely बना पाऊगे, आपको काफी सारे projects पर काम किया जाएगा, अगर मैं class plus app के बारे में यहां पर दिखाऊँ आपको, तो यहां पर मैंने samples कुछ upload किये हैं, इन पर work किया जाएगा, और यहां पर आप देख सकते हैं, कुछ home plans मैंने यहां पर upload किये हुए, जिन पर हम work करेंगे, इनकी CAD file भी मैं आपको provide करूँगा, PDF यहां पर old lady है, और और भी मैं इसमें PDF डालूँगा, तक कि आप उसे बना के कुछ इस तरीके से आप इस चीज को यहां पर दिखा पाए, तो यह सब चीजे आपको मिलेगी, इसमें कोई pre-recorded video नहीं रहेगी, इसमें live classes रहेगी, और इसमें मैंने यही भी टाला कि आप Photoshop 2015, 2021 को कैसे इंस्टॉल कर सकते हो, और AutoCAD 2021, 2013 को कैसे आप इंस्टॉल कर सकते हो, उन सब चीजों के बारे में हम बात करेंगे, उसके बाद इसमें आपको task दिया जाएगा, live classes रहेंगी और उसमें आपको task दिया जाएगा, अगर कोई student, को student जो अच्छा perform करेंगे, task को अच्छे से करेंगे, जो भी, तो उसके लिए कुछ surprise भी हम यहां पे रखेंगे, after course completion जब उनका test clear होगा, तो उसमें भी अगर वो अच्छा perform करते हैं, तो उनके लिए भी एक बहुत अच्छा surprise है, जो आपको मिलने वाला है, तो अभी जाएं आप app पे, जो link आपको description में मिल जाएगा, वहां से आपको download कर सकते हो, और वहां से आप इस चीज को सीख सकते हो, तो ये एक बहुत अच्छा course आपके लिए, जो ये सीखना चाहते हैं, एक first 20 student के लिए जो हमारा price रहेगा, वो price रहेगा, ट्रिपल नाइन रुपी, only ट्रिपल नाइन में आप कर सकते हैं, 20 students के बाद price को बढ़ा दिया जाएगा, और फिर आपको ट्रिपल नाइन को offer नही आप सीखना चाहते हैं तो और परना तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो अलग लग topics में लेकिया हैं वालो, so thank you so much दोस्तों वीडियो देखने के लिए, बने रहे हैं मेरे साथ, और मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में, बंदे मात्रम!